वेलकम स्टुडेंट तो हम लोग पढ़ रहते हैं मैट्रिक स्पेस जिसमें कि हमारा यह सेवन्थ एफ लेक्चर है तो इससे पहले सेवन्थ लेक्चर हो चुकी है अगर आपको नहीं देखें तो प्लीज उस वीडियो को जरूर देख लीजेगा आज एक हम इंपॉर्टेंट थियोरम लिए हुए जो कि एक्जाम में आया हुआ थियोरम है ठीक है कि मैट्रिक स्पेस कैसे मतलब प्रूफ करना है तो कुछ इस तरह किसे दिखाएंगे बस चार प्रॉपर्टियों मिन सैटिस्फाई करवानी है तो इसको बाद बोल देंगे क इसको प्रूफ करते हैं उससे पहले में चैनल पर प्रिशन को सिस्क्राइब कर दीजिएगा विडियो अच्छे लगते हैं वोडियो क्लाइकी जन फ्रेंस में सेकती सेगा ठीक है तो दिखिए इसका जो एक्ष्लियों में प्रूफ होगा एक्ष्योरम का कैसे होगा और बह से पहले तो हम लिखेंगे जो मारा गीवेन दिया हुआ है गीवेन क्या हमारा गीवेन दिया हुआ है दी जो है हमारा डिफाइन से किसे कैसे डिफाइन है तो दी ओफ एक्स य एक्ष्योरम टू एक्ष्योरम टू इकरलगा टू एक्ष्योरम टू एक्ष्योरम टू धीक formats i ka मूट एक्ष्योरम टू टू फ्रूट изв हम लेके चलेंगे तो लेखे D of xy greater than equal to 0 कैसे प्रूफ करते हैं सिंस हम जानते हैं क्या जानते हैं एक्स माइनस y करें यह हमें सा greater than equal to 0 होता है मौड के बाहर हमें सा positive होगा चाहिए इसमें नेगरे नममर अंदर में क्यों न हो mode के अदर, mode के बाहर आजादा तो क्या हो ज़ता है तो positive इस बुझे से यह हो गया and again implies करेगा क्या 1 plus x minus y का mode भी जो होगा वो भी greater than equal to 0 होगा कोई भी positive number में अगर हम लोग positive add करते हैं तो भी क्या हो जाता है वो positive ही हो जाता है तो क्या होगा कि गर positive को हम लोग divide कर दे एक positive number से ही तो भी result हमारा positive ही देगा positive result देगा तो means बो सकते हैं that is d of xy जो हो गया इसका value क्या अधा d of xy इसी है ठीक है तो first part हमारा होता है probe then second part second part में क्या करना है d of xy जो होगा वो equal to 0 और both side का implies मतलब both side implies का sign होता है है ना तो और यह मतलब क्या value of xy इसका value क्या दिया हो है x minus y का more 1 plus x minus y ठीक है this is equal to 0 बस इसके जगा पर हम यह value लिग दिये हैं this is equal to 0 then हम cross multiply कर देते हैं cross multiply करेंगे तो यह जो होगा right side चिला देगा अब right side में देख पा रहे हैं कि right side में x minus y का mode और 0 किसी के साथ भी multiply हो वो हमारा 0 ही बन जाता है ठीक है तो यह हमारा हो गया then mode अगर हम बाहर करेंगे तो क्या होगा x minus y हो जाएगा तीक है हम उपर erase करेंगे उपर थोड़ा सा erase करते हैं इसी के just नीचे ही लिखना है यह इतना हो ठीक है इसी के just नीचे लिखना है x minus y equal to 0 then हम क्या करेंगे minus y जो right side भीजेंगे तो यह मारा positive हो जागे negative positive बस इसको y स्वार से मतलब क्या reverse कर देनी है reverse करेंगे this one यहां से यहां जाएगा फिर reverse करें फिर reverse और यह reverse मतलब दोनों four side implies sign हो गया ठीक है मतलब क्या हो है की theorem को उल्ड़ा कर देता है x equal to y मान के चलेंगे इस तरह के से होगा फिर इस तरह के से होगा इस तरह के से देन दोन आपस में equal तो second part भी proof हो जाता है then third one d of xy equal to d of yx तो d of xy equal to क्या है x minus y sorry x minus y का mode है denominator में 1 plus x minus y का mode यह है हमारा then this is equal to अब क्या करेंगे minus जो है minus हम यहां से common out कर लेते है negative common out करेंगे तो क्या होगा यह हमारा negative बन जाएगा और यह हमारा positive बन जाएगा यह ना तो इस तरह के से होगा y minus x में यह convert हो जाएगा क्योंकि इसको फिर bracket के बाहर करेंगे तो minus y और यह minus minus plus तो x minus y हो गया then denominator में 1 plus यहां पर हम negative लेंगे तो negative जब actually में क्या करना है mode के अंदर ही negative common out करनी है तो mode के अंदर ही लेंगे यहां भी y minus x हो जाएगा यह हो गया then this equal to one minus अब क्या करना है sorry one minus होज़े यह mode है न mode अब mode के बाहर negative निकालेंगे तो वो positive में convert हो जाता है तो simple y minus x का यह mode बची गया denominator में होगा हमार फिसे mode के बाहर one निकालेंगे तो y minus x हो गया then this equal to क्या हो सकते है d of y x ओ क्या देखता है that is लिसकते है d of x y equal to d of y x third part प्रोव हो गया कितना easy था है ना then उसके बाद आता है fourth part fourth part में क्या करना होगा एक z एक्ष्ट्रा हा जाती triangle inequality स्चोरम तो जो की हम fourth part में निकाएंगे let x y z तीन element है जो की मारा r का element रहेगा मैं अटे सुनार बोला r का element रहेगा ठीक है then क्या होगा d of x y equal to हमें प्रोव क्या कहा नहीं है यह होगा less than equal to d of x z plus d of z y है ना तो d of x y का value के है देख लिए x minus y का mode और one plus x minus y का mode अब इसमें क्या करते हैं z हम extra डालते हैं ठीक है तो z डालेंगे extra तो क्या होगा एक हम negative z लेते हैं और दूसरा हम positive z लेते हैं minus y का यह mode ठीक है then यहां पर भी हम एक extra z डालेंगे जो कि मारा कुछ इस तरीके से होगा यह हमारा हो गया okay then आप क्या करना है कि यह तो हमें distribute करना होगा मतलब दो पार्ट एक मतलब दो element लेके एक पार्ट करना होगा फिर दो element लेके दूसरा पार्ट करना हो मतलब दो पार्ट में इसको distribute करना है अब मोड को distribute करेंगे तो क्या होता है a b का मोड जो होता है less than equal to a का मोड प्लस b का मोड यह होता है ठीक है distribution तो यहां पर हो जाएगा less than equal का symbol x minus z का मोड plus z minus y का मोड denominator में प्लस पिस से x minus z का मोड plus z minus y का मोड जो देख पा रहे है कि कि इस formation में यह हमारा है क्या नहीं है एक और rule लगेगा यहां पर क्या लगता है कि यह वर्टम this one हम बताए हुए थे previous class में यह उसके previous में बताए हुए थे यह rule जो था वो क्या था x minus z का मोड 1 plus x x minus z 1 plus z minus y का मोड ठीक है अब दीख रहा है यह जो था हमें हमारा यह term किसका है तो इस formation में हमारा term है तो यहां पर था xy तो xy था यहां पर xz है तो यह d of वो सकते हैं xz प्लस यह d of z y actual में हमें यही चाहिए था है ना that is here d of xy जी होगा अब less than का symbol यहां पर है तो less than का symbol का value होगा वो बढ़ा होगा equal to से बढ़ा होता है less than equal यह greater than equal जो भी होता है ठीक है equal के साथ कुछ आ गया तो वो बढ़ा हो जाता है तो उसी को हमनों use करते हैं then कहा है d of x z plus d of z y जो प्रूफ करना था वो हम कर दिया है प्रूफ ठीक है तो हम लिखेंगे यहां hence यह 10 करके लिखें hence the all four properties are satisfied नीचे लिखेंगा ठीक है satisfy हो गया hence जो बोला गया है question में वही आप answer दिजेगा hence d is metric और किस पर हाल पर यह हमारा metric हो गया तो एक्षोल में दिख रहा है कि नहीं यह मुझे एक बाच च्रेक करने दीजेए नीचे दिख रहा है नीचे नहीं दिख रहा है मतलब पता चल रहा है कि हम क्या हो रहा है इसके देगा पर क्या रहा है विए नीचे लिखा हुआ है तो थैंक्यों सो मच यहां तक बने रहने के लिए चैनल कजरों सस्क्राइब कर लिएगा वीडियो चल लगते वीडियो को लाइक की जिन फ्रेंज में सेट रहे जिए और आप लोग जूड़े ही रहे है क्योंकि हम पूरा पेपर कंप्लेट तब आने वाले हैं और लास्ट में तो इंपोर्टन प्रेशन हम देंगे ही तो तो थाटा बाई-बाई-बाई-बाई-अब नेक्स्ट वीडियो